नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है, आप सभी का वेलकम है आपके अपने चैनल Bihar Adda247 में। तो जल्दी जुड़ जाइए और देखते हैं जबरदस्त क्वेश्चंस को, कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जिन पर आज हम करने वाले हैं बातचीत। ठीक है, तो जीवन में मौके तो सभी को मिलते हैं, लेकिन सफलता केवल कड़ी मेहनत करने वालों को ही मिलती है। ठीक है, तो ये बात याद रखेंगे दोस्तों। आगे बढ़ेंगे और देखते हैं क्वेश्चंस अपना। तो पहला सवाल, पहला सवाल सीधे सवाल पर आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है जल्दी से बताएंगे। चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में आयोजित की गई थी, है ना? During whose reign was the fourth Buddhist council held, यानी चौथी जो बौद्ध संगीति थी दोस्तों वो किसके शासनकाल में आयोजित की गई थी? अशोका है ऑप्शन में, ऑप्शन में अशोका, कालाशोक, अजातशत्रु या फिर कनिष्क। क्या हो जाएगा सही जवाब? जल्दी सभी लोग कमेंट करें और एक बार सेशन को शेयर करेंगे, सेशन को जबरदस्त तरीके से शेयर करेंगे, बताएंगे सबसे भैया क्लास हो चुकी है स्टार्ट, शानदार क्वेश्चंस की सीरीज। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल सही जवाब है क्या, एक सेकेंड, बात हो रही है चतुर्थ बौद्ध संगीत की, तो चतुर्थ बौद्ध संगीत की बात हो रही है और चतुर्थ बौद्ध संगीत किसके शासनकाल में पूछा जाए तो क्या लगाएंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कनिष्क के शासनकाल में। कनिष्क के शासनकाल में दोस्तों, किसके शासनकाल में? कनिष्क शासनकाल में ये चतुर्थ बौद्ध संगीत हुई थी। सभी बौद्ध संगीतों को अगर देखें तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि अगर प्रथम बौद्ध संगीत की बात किया जाए, प्रथम बौद्ध संगीत की बात किया जाए तो चार सौ तिरासी बीसी में हुआ था। किसके, ये स्थान कौन सा था? तो सप्तपर्णी गुफा थी, सप्तपर्णी गुफा राजगृह में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप थे। किसके शासनकाल में? तो अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। और इसमें क्या किया गया था? सूत्र पिटक, विनय पिटक का यहां पर आपको देखने को मिलता है, दोनों का यहां पर निर्माण किया गया था। बात करेंगे सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल की, यानी द्वितीय बौद्ध संगीत की, तो तीन सौ तिरासी बीसी यानी सौ वर्ष बाद हुआ था। किसके समय में दोस्तों हुआ, कहां पर हुआ था? तो चुलवंगा वैशाली, यानी क्या, तो चुलवंगा वैशाली में हुआ था। सुबुकामी इसके जो है अध्यक्ष थे। कालाशोक के शासनकाल में हुआ था दोस्तों। अगर हम तृतीय बौद्ध संगीत की बात करें तो अशोक के शासनकाल में हुआ था। कहां पर? तो पाटलिपुत्र में हुआ था, अशोकाराम Bihar. मोगली पुत्र इसके अध्यक्ष थे, ठीक है, शासक था अशोका। और चौथी बौद्ध संगीति अट्ठानवे एडी में हुई थी और इसके कश्मीर के कुंडलवन में हुई थी। चेयरमैन कौन थे? तो वसुमित्र थे। कौन थे? वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे। और उपाध्यक्ष थे कौन? तो अश्वघोष इसके उपाध्यक्ष हो जाएंगे। किसके शासनकाल में हुआ? तो कनिष्क के शासनकाल में हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि अशोक के सभी प्रमुख शिलालेखों में से कौन सा सबसे लंबा शिलालेख है? सबसे लंबा शिलालेख की बात हो रही है तो जल्दी से बताएँगे तेजी के साथ कमेंट करके क्या हो जाएगा सही जवाब। सबसे लंबा शिलालेख की बात हो रही है दोस्तों, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा सी, यानी तेरहवां जो प्रमुख शिलालेख है, तेरहवां प्रमुख शिलालेख वो सबसे लंबा शिलालेख देखने को मिलता है अशोक के शासनकाल में, ठीक है। और अगर यहां पर देखें तो यहां पर आप लोग देख भी सकते हैं कि ये जो शिलालेख है, तेरहवां शिलालेख है, इसमें जो भी बातें लिखी गई हैं, कौन-कौन सी बातें, किसके किसके बारे में जानकारी मिलती है, तो यहां से आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि अगर बात करें तो सबसे बड़ा शिलालेख है ये, और इसमें क्या-क्या उल्लेख है, तो कलिंग पर अशोक की जीत का उल्लेख है, ग्रीक राजाओं Antiochus, Ptolemy, Antigonus, Magas, Alexander, Chola, Pandya आदि पर अशोक के धम्म की जीत के बारे में बताया गया है। कंबोज, नाभाक, भोज, आंध्र और इस इन जैसे आदि क्षेत्रों का भी यहाँ पर वर्णन मिलता है। तो कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों तेरहवां प्रमुख शिलालेख, अशोक का तेरहवां प्रमुख शिलालेख सबसे बड़ा शिलालेख हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़िए और आंसर करिए। क्वेश्चन कह रहा है कि नौटंकी किस राज्य का एक लोक नृत्य है? बात करेंगे नौटंकी की, तो नौटंकी पूछा जा रहा है कि नौटंकी किस राज्य में एक लोक नृत्य के रूप में माना जाता है? बताएं, हरियाणा, केरल, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। तो दीपू जी क्या बता रहे हैं, आकाश टैनो, मनोहर, रागनी, अमिता, चलिए संजू जी हैं, प्रीति हैं, नीरज हैं, दिनेश जी हैं। एक बार जरा सेशन को शेयर करेंगे सभी साथी मिलकर जबरदस्त तरीके से। तो यहां पर हम लगभग लगभग 200 क्वेश्चंस देखने वाले हैं। जल्दी जल्दी ताबड़तोड़ तरीके से सेशन को पहले शेयर करेंगे। और यूपी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब। उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य क्या हो जाएगा? तो नौटंकी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका सही आंसर क्या? तो सही आंसर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है, थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? थॉमस कप की बात किया जाए तो पूछ रहा है कि थॉमस कप भैया ये किस खेल से जुड़ा हुआ है? चार ऑप्शन हैं, टेनिस है, बैडमिंटन है, हॉकी है या फिर टेबल टेनिस है। तो थॉमस कप किस खेल में मिलता है? कौन सा ये पुरस्कार किस आ, किस गेम से संबंधित, किस खेल संबंधित है? तो ये क्या हो जाएगा इसका सही जवाब? तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्या? तो बैडमिंटन हो जाएगा इसका सही जवाब, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या? बैडमिंटन, ठीक है, बैडमिंटन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, Thomas cup badminton. Next question, अगला सवाल। अगला सवाल कह रहा है शांति निकेतन की स्थापना, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? शांति निकेतन या इसी को नए रूप में देखते हैं, विश्व भारती के रूप में जानते हैं, विश्व भारती है ना।
विश्व भारती एक विश्वविद्यालय भी बन गया है। शांति निकेतन की स्थापना किसने की? तो यहाँ पे देवेंद्र नाथ टैगोर ऑप्शन में है, रविन्द्रनाथ टैगोर है, राजा राम मोहन राय या फिर मानवेंद्र नाथ रॉय। क्या हो जाएगा सही जवाब? तो बी ऑप्शन बता रहे हैं कितना सही तरीके से देखिए। और मुझे पूरा विश्वास था, पूरा मुझे कॉन्फिडेंस था कि आप लोग गलत बताएँगे और हो गया गलत आप लोगों से। क्या जी गलत हो गया ना? कहाँ पढ़ लिया रविन्द्रनाथ? रविंद्रनाथ टैगोर नहीं, इनके पिताजी ने किया था। देवेंद्र नाथ टैगोर इनके पिताजी हैं और इन्होंने सबसे पहले शांति निकेतन की स्थापना की थी। शांति निकेतन एक आश्रम इन्होंने बनवाया बेलासूर में, पश्चिम बंगाल। ये इन्होंने क्या बनवाया? तो आश्रम बनवाया, अपनी साधना के लिए बनवाया। बाद में फिर आपने देखा कि रविन्द्रनाथ टैगोर का भी नाम इससे जुड़ता है, लेकिन अगर स्थापना पूछेगा तो स्थापना लगाएँगे किसको? तो देवेंद्र नाथ टैगोर को लगाएँगे। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, एकदम कंफ्यूज नहीं होना। शांति निकेतन की स्थापना किसने की? तो देवेंद्र नाथ टैगोर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है मतदान का अधिकार। मतदान का अधिकार जो है राइट टू वोट निम्नलिखित में से किस श्रेणी के अंतर्गत आएगा? फंडामेंटल राइट, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट आएगा, फंडामेंटल ड्यूटी में या फिर लीगल राइट के अंतर्गत इसको रखेंगे? बताएँ। मतदान का अधिकार राइट टू वोट काफी चर्चा में रहता है, राइट टू वोट है ना, कि राइट टू वोट को फंडामेंटल ड्यूटी, फंडामेंटल राइट बना देना चाहिए। तो लेकिन राइट टू वोट क्या है दोस्तों, किस श्रेणी में आप लोग रखते हैं इसको? बी ऑप्शन बता रहे हैं, ए ऑप्शन बता रहे हैं, अधिकार है। अधिकार तो है लेकिन कैसा अधिकार? मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकार की बात करें तो भाग तीन में है, भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस संवैधानिक दायित्व है, यानी संवैधानिक दायित्व नहीं होगा, यहाँ पे अधिकार हो जाएगा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, यानी कि कहीं ना कहीं संविधान में इसके बारे में जिक्र मिलता है। मौलिक कर्तव्य है या फिर लीगल राइट है, क्या कहेंगे? और एक बार भैया लोग क्या करेंगे, आप लोग सेशन को पहले शेयर करेंगे, है ना। संख्या अभी बहुत कम है, संख्या बिल्कुल कम है, तिहाई संख्या है जो डेली होती है, तो एक बार संख्या को शेयर करिए और सबको बता दीजिए क्लास जबरदस्त तरीके से स्टार्ट हो चुकी है। तो अगर बात करें मौलिक अधिकार की, तो अरे सॉरी राइट टू वोट की बात करें तो ये संवैधानिक अधिकार है। क्यों? क्योंकि अनुच्छेद 326 जब आप पढ़ते हैं, आर्टिकल 326, तो इसमें क्या बात कही गई है? तो इसमें बात की गई है दोस्तों कि 18 वर्ष से अधिक की आयु वाले जितने लोग हैं, 18 वर्ष से उससे अधिक आयु वाले जितने लोग हैं, उन सभी को वोट देने का अधिकार, मताधिकार की बात यहां पर की गई है। तो अनुच्छेद जब 326 में है, यानी संविधान में इसके बारे में बताया गया है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? तो संवैधानिक अधिकार है, मौलिक अधिकार नहीं होगा, क्योंकि मौलिक अधिकार 12 से 35 तक ही है, अनुच्छेद 12 से 35 तक ही है। नेक्स्ट, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो बी ऑप्शन हो जाएगा, संवैधानिक, बिल्कुल। नेक्स्ट, अगला सवाल है, नोबेल म्यूजियम विश्व में कहां पर स्थित है? नोबेल की शुरुआत आपने देखा अल्फ्रेड किसने की? अल्फ्रेड नोबेल ने की। किसने? अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। क्लियर? तो अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर नोबेल पुरस्कार मिलता है। तो नोबेल म्यूजियम विश्व में कहां पर स्थित? न्यूयॉर्क, स्टॉकहोम, डेनमार्क या फिर लंदन? जल्दी से बताएँगे।
लेट थोड़ा सा हो गया जरूर, आज क्लास आप लोगों को दिखी नहीं होगी, बट कोई बात नहीं, आज क्लास नहीं दिखी होगी, क्लास अभी अभी लगी है, पांच मिनट बाद लगी है। लेकिन फिर भी एक बार दोस्तों अपने ग्रुप्स में सेशन को शेयर करेंगे, सेशन को जब शेयर करेंगे सभी साथी आ जाएंगे हमारे, जितने भी भूले भटके इधर उधर घूम रहे हैं सब लोग एकदम आ जाएंगे। अरे नहीं नहीं, क्लास स्टार्ट हो चुकी है, अब जब क्लास स्टार्ट हो चुकी है तो क्लास से जुड़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो अगर बात किया जाए नोबेल म्यूजियम की तो ये बी यानी स्टॉकहोम में, कहां पर? स्टॉकहोम में इसका मुख्यालय स्थित है। स्टॉकहोम के ग्लैंड में, स्टॉकहोम के ग्लैंड में देखने को मिलता है इसका मुख्यालय, किसका? तो नोबेल म्यूजियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, नोबेल प्राइज। नोबेल प्राइज आप जानते हैं कितने कैटेगरीज में दिया जाता है। नोबेल प्राइज कैटेगरी की बात करें तो फिजिक्स में नोबेल प्राइज मिलता है, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, फिजियोलॉजी या मेडिसिन में मिलता है दोस्तों, लिटरेचर में, इकोनॉमिक साइंसेज मिलता है और पीस यानी शांति में। ये कैटेगरीज हैं जिनमें नोबेल प्राइजेस दिया जाता है। क्लियर? नेक्स्ट, अगला सवाल क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य कार्यकारिणी का हिस्सा कौन है? Who all are the part of the state executive body. State executive body की बात करें, अगर स्टेट एग्जीक्यूटिव बॉडी की बात करें तो इनमें से कौन जो है राज्य कार्यपालिका के अंतर्गत आएगा? जल्दी से बताएं सभी लोग। Pragya B option, Shivam, Sonali, Rahul, Shivani, Gulshan ji क्या बता रहे हैं? Soni Kumari B option, very good. B option मतलब चीफ मिनिस्टर। कितना बढ़िया आप लोग बताते हैं देखिए। चलिए एक बार सेशन को शेयर कर, करें पहले फटाफट तेजी के साथ सेशन को शेयर करेंगे और लाइक करते हुए चलेंगे दोस्तों। ऑल, आकाश स्टेनो बता रहे हैं ऑल होगा। देखिए स्टेट एग्जीक्यूटिव की अगर बात किया जाए कि राज्य कार्यपालिका में स्टेट एग्जीक्यूटिव में कौन कौन से लोग आएंगे, तो इसमें कौन कौन सा आएगा? तो गवर्नर हो जाएंगे, सबसे पहले तो गवर्नर हो जाएंगे, फिर हो जाएंगे चीफ मिनिस्टर यानी सीएम साहब हो जाएंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हो जाएंगे, एडवोकेट जनरल, एडवोकेट जनरल हो जाएंगे। तो ये सभी दोस्तों कार्यपालिका का हिस्सा होते हैं, ठीक है। तो गवर्नर हैं, governor, chief minister, advocate general, तो इसमें ऑल ऑफ द एबव यानी डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। राज्य कार्यपालिका, अगर संघ कार्यपालिका की बात करें तो क्या हो जाएगा आंसर? अगर संघ की कार्यपालिका को देखा जाए तो क्या कहते हैं, क्या हो जाएगा आंसर? इसमें हो जाएगा राष्ट्रपति आते हैं, प्रधानमंत्री आते हैं, मंत्रिपरिषद आती है, और कौन आता है? तो महान्यायवादी। इन सभी को कार्यपालिका का ही भाग मान, माना जाता है, कार्यपालिका का ही अंग माना जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल है कि विश्व वन्य जीव कोष यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जो है उसका प्रतीक कौन सा है? कौन सा जानवर वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ यानी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक है? बताएं सभी लोग।
चलिए अच्छा शेयर कर दिया है रागिनी जी ने, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जितने भी साथियों ने इस सेशन को शेयर किया है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए तो आंसर क्या बता रहे हैं? डी ऑप्शन बता रहे हैं, रेड बता रहे हैं। रेड क्या? तो रेड नहीं, विश्व वन्य जीव कोष अगर पूछा जाए तो क्या कहेंगे, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा लाल पांडा, लाल पांडा, रेड पांडा इसका हो जाएगा सही जवाब, यानी सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल क्या पूछ रहा है? अगला सवाल पूछ रहा है मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्नलिखित में से किस न्यायालय के पास रिट जारी करने का अधिकार है? किस न्यायालय के पास रिट जारी करने का अधिकार होता है दोस्तों? रिट कितने प्रकार से बताइए, रिट कितने प्रकार से? तो प्रीति साहू करें क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, अगर इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं दिख रहा है तब गड़बड़ है फिर, है ना? तो अगर क्वेश्चन ना दिखे मतलब कि आंखों में समस्या है, और आंखों में समस्या है तो क्या करना है? दवा पता है ना? एक बार जरा बताइए क्या मैंने दवा बताया था? किसी को सुनाई ना दे, किसी को दिखाई ना दे तो क्या करना है? वन एंड टू दोनों बिल्कुल सही बात है। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 अनुच्छेद 32 के द्वारा और हाई कोर्ट अनुच्छेद 226 के द्वारा पांच प्रकार की रिटें जारी करता है। पांच प्रकार की रिटें, habeas corpus, mandamus, quo warranto, certiorari और प्रोहिबिशन। ये पांच प्रकार के जो है रिट्स हैं। इन रिट्स को जारी करके क्या करता है? संवैधानिक उपचार प्रदान करता है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों, वन एंड टू बोथ हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल क्या कह रहा है भैया? अशोक की मां, पत्नी और बेटी के नाम क्या थे? महादेवी, सुभद्रांगी, संघमित्रा। अब यहां पर तीन चीजें दी गई हैं और देखिए क्रम बैठाना है। सबसे पहले मां को लिखना है। किसको लिखना है? मां को लिखना है कि भाई मां कौन थी, मां कौन थी, पत्नी कौन और बेटी कौन। तो आप लोग बेटी के बारे में तो जानते होंगे संघमित्रा बेटी थी, तो दो ऑप्शन में आपको संघमित्रा देखने को मिलेगा, ठीक है। पत्नी का नाम क्या था? तो सुभद्रांगी। मां का नाम क्या था? तो महादेवी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा आंसर? सुभद्रांगी, महादेवी और संघमित्रा, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएं इसका आंसर सभी साथी, क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता का मैनचेस्टर किस स्थल को कहा जाता है? देखिए मैनचेस्टर का मतलब है, मैनचेस्टर एक सिटी है दोस्तों, कहां पर? इंग्लैंड में। इंग्लैंड की एक सिटी है, ठीक है, यूके की एक सिटी मैनचेस्टर, मैनचेस्टर। और इस मैनचेस्टर में क्या होता है? टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए अपना जाना जाता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री, सूती वस्त्र उद्योग के लिए जाना जाता है इंडस्ट्री।
ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए जाना जाता है। तो सिंधु घाटी सभ्यता में सूती वस्त्रों के प्रमाण हमें कहां से प्राप्त हुए थे? कहां से? मोहनजोदाड़ो, चन्हूदड़ो, लोथल या फिर दैमाबाद। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और जल्दी से बताएं अपना आंसर क्या होगा। मोहनजोदाड़ो बता रहे हैं कई लोग, देखिए कई लोग क्या बता रहे हैं, तो मोहनजोदाड़ो बता रहे हैं। मोहनजोदाड़ो नहीं होगा बल्कि C will be correct answer, Lothal इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला सवाल कह रहा है गरडी कहाँ का लोक नृत्य है? गरडी कहाँ का लोक नृत्य है, फोक डांस है? चार ऑप्शन, राजस्थान, त्रिपुरा, पुदुचेरी, गुजरात। और कल के भी सेशन मैंने, आप लोगों को याद होगा, कल के सेशन में मैंने करवाया था दोस्तों, कल की क्लास में मैंने सारे लोक नृत्यों के बारे में क्वेश्चन कराया था, सारे फेस्टिवल्स के बारे में क्वेश्चन कराया था। अब बारी आपके आंसर की है, जल्दी से आंसर देंगे सभी साथी। क्या हो जाएगा जवाब? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सी, यानी पुदुचेरी। गरडी कहाँ का लोक नृत्य है? तो पुदुचेरी का है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्नाटक का कमला त्योहार किससे संबंधित है? मुर्गों की लड़ाई, सांडों की लड़ाई, भैंसों की दौड़ या फिर आदिवासी नृत्य से संबंधित है, आदिवासी डांसों संबंधित, ट्राइबल डांस। चलिए बताइए क्या हो जाएगा आंसर। तो दरक्षण परवीन जी क्या कह रही हैं? चलिए रमेश राय, जूली सिन्हा, कोमल, मोटिवेट, विकास, जया प्रियदर्शनी है ना, उपेंद्र जी हैं, पल्लवी जी हैं, सोनी, भारी, सपना, दिवाकर, सोनाक्षी, प्रीति झा, विभा मेहता, सी ऑप्शन बता रहे हैं कई लोग, कई साथी हमारे सी ऑप्शन बता रहे हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? C will be the right answer, C बिल्कुल सही हो जाएगा। भैंसों की दौड़ होती है इसमें, किसमें? कंबला में। और एक मूवी बनी है, देखिए साउथ की एक मूवी बनी है कंबला नाम से। तो कंबला में क्या होता है? भैंसों को दौड़ाया जाता है, भैंसों को दौड़ाया जाता है और उनको कंट्रोल करने के लिए उनके पीछे पीछे बिल्कुल दौड़ते हुए देखे होंगे वीडियो वीडियो आप, ठीक है। तो क्या हो जाता है? बफेलो रेस से संबंधित है, बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है, ये देखिए यहां पर, जैसे कि मैंने बताया ना, इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार इसी को कमला बोलते हैं। देखिए अब भैंसों को दोनों को बांध दिया आपस में और उसके पीछे पीछे बिल्कुल दौड़ नहीं रहा है, ये भैंसों को कंट्रोल कर रहा है, ये जो दौड़ रहा है ना, कंट्रोल कर रहा है भैंसों को, तो ये कमला हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है दोस्तों, संविधान सभा को संविधान बनाने में कितना समय लगा था? आसान सवाल है, जल्दी से बताइए जवाब। तो अप्रोक्सीमेटली में आंसर देना, one year, two year, three year या फिर सिक्स मंथ। एक साल लगा, दो साल लगा, तीन साल लगा या फिर छह महीना। और सभी आंसर लगभग में दिए गए हैं, तो बताएं सभी लोग आंसर इसका क्या होगा। तो बी ऑप्शन कुछ लोग बता रहे हैं, दो आंसर, दो बता रहे हैं, दो साल होगा। अच्छा बी ऑप्शन होगा, मैक्सिमम लोग बी, कुछ लोग सी। तो जो मैक्सिमम लोग हैं, अधिकांश लोग हैं, वो क्या कर दिए, वो बिल्कुल गलत कर दिए। दो साल नहीं होगा, बल्कि लगभग लगभग अगर आप देखेंगे तो तीन साल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दो वर्ष संविधान को बनाने में कितना समय लगा? दो वर्ष लगा, दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन। यानी अगर इसमें केवल बारह दिन और जोड़ दिया जाता, केवल ट्वेल्व डे और जोड़ दिया जाता तो ये लगभग तीन साल हो जाता, है ना। तो लगभग तीन साल के ज्यादा करीब है, तो सी ऑप्शन आपका यहां पर सही होगा, ना कि बी। बी नहीं बल्कि क्या होगा, सी ऑप्शन, क्योंकि लगभग लगभग तीन साल तो हो ही जाता है, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, बारह दिन या तेरह दिन छोड़ करके, नहीं तो तीन साल हो गया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? The headquarter of World Health Organization is located at. चार ऑप्शन दिया गया है, चार ऑप्शन दिया गया दोस्तों क्या, तो चार ऑप्शन में फ्रांस है, स्विट्जरलैंड है, अमेरिका है या फिर South Africa. All India Entertainment जी आपका भी नाम लिया जाए, क्यों नहीं नाम लिया जाए, लिया जाएगा भाई, हैं, नाम तो लिया ही जाएगा। तो एक बार पहले सेशन को शेयर करना है दोस्तों, सेशन को शेयर करते रहना है। कितने ऐसे इस क्लास में जिन्होंने अभी तक सेशन को अपने ग्रुप्स वगैरह में शेयर नहीं किया, जब तक शेयर नहीं करेंगे तब तक कैसे पता चल पाएगा कि सब लोग जुड़ गए हैं, सबको पता चल पाया कि क्लास स्टार्ट है। बहुत सारे साथी होंगे जो सो रहे होंगे कि भाई अरे अच्छा पांच बजे क्लास नहीं लगी क्या कौशल सर की, चलो सो जाओ, है? तो सोना नहीं है, एक बार उनको जगाना है, सेशन को शेयर कर देना है। अगर वो अपना सोशल मीडिया लगे हों चलाने, रील उल देखने लगे हों, तो वो आ जाए क्लास में, है ना। सबका साथ सबका विकास, नारा मेरा यही है। तो एक बार एक बार सेशन को शेयर करेंगे सभी साथी और क्लास को लाइक करते हुए चलेंगे। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुख्यालय के बारे में सवाल पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब? इसका सही जवाब हो जाएगा बी, यानी स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसका मुख्यालय कहां पर? स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी का भारत में सबसे बड़ा क्षेत्रफल है? यानी कि सबसे ज्यादा क्षेत्रफल पर पाई जाने वाली मिट्टी। भारत में अगर मिट्टियों का प्रकार देखें तो सबसे ज्यादा क्षेत्र में कौन सी मिट्टी मिलती है? जलोढ़ मिट्टी, एलुवियल सॉइल, ब्लैक मिट्टी, रेड सॉइल, या कि अगर बात करें लाल मिट्टी की अथवा लेटराइट मिट्टी। क्या होगा दोस्तों, क्या हो जाएगा सही जवाब एक बार बताएं तेजी के साथ, सभी लोग बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा भैया लोग, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, जलोढ़ मृदा। जलोढ़ मिट्टी सबसे ज्यादा भारत में पाई जाने वाली मिट्टी है। और जलोढ़ मिट्टी का निर्माण कैसे होता है? नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों से, हिमालयी नदियों द्वारा लाए गए अवसादों से, या पूरे भारत में जहां भी नदी देखेंगे। अब अगर इसकी बात किया जाए जलोढ़ की एलुवियल सॉइल, तो दो प्रकार के एलुवियल सॉइल होते हैं। जलोढ़ मिट्टी भी दो प्रकार की होती है, होती कि नहीं? पहला तो होता है नवीन जलोढ़ मिट्टी जिसे खादर बोलते हैं, और पुरानी जलोढ़ मिट्टी जिसे बांगर बोलते हैं। तो खादर और बांगर दो प्रकार की जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्माण हुआ था कहां पर? इंडिया और यूएसए के बीच संधि करके, इंडिया और रूस के बीच में, इंडिया और जर्मनी ने बनाया या फिर इंडिया और यूके ने बनाया? बात हो रही दोस्तों ब्रह्मोस और अब ब्रह्मोस सुपरसोनिक की, तो ब्रह्मोस ब्रह्म से क्या हो जाएगा? ब्रह्मपुत्रा, और ओ से क्या हो जाएगा? तो दोनों नदियों के नाम है, भारत और रूस की नदियों के नाम है, इसलिए बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इंडिया एंड रसिया का संयुक्त अभ्यास था, ये संयुक्त कार्यक्रम था ब्रह्मोस मिसाइल, ठीक है, ब्रह्मोस मिसाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहां पर आप लोग देख सकते हैं ब्रह्मोस मिसाइल यही है, सुपरसोनिक, सुपरसोनिक। तो लंबाडी किस राज्य का लोक नृत्य है? लंबाडी, लंबाडी या लंबाडी किस राज्य का लोक नृत्य है? हरियाणा, तेलंगाना, असम या फिर मध्य प्रदेश। चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो लंबाडी कहाँ का अगर पूछा जाए कि लंबाडी कहाँ का है, तो ये हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी कि तेलंगाना का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य हो जाएगा, तेलंगाना का प्रसिद्ध लोक नृत्य हो जाएगा। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला सवाल है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद, स्वामी रामकृष्ण परमहंस ने, दयानंद सरस्वती ने या फिर राजा राम मोहन राय? क्या हो जाएगा? तो ब्रह्म समाज अगर पूछा जाए तो स्वामी विवेकानंद नहीं होंगे, स्वामी विवेकानंद नहीं होंगे, स्वामी रामकृष्ण परमहंस नहीं होंगे, दयानंद सरस्वती आर्य समाज था, तो राजा राम मोहन राय बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, राजा राम मोहन राय। अठारह सौ उनतीस में आप देखेंगे तो ब्रह्म समाज की स्थापना हुई और किसकी संस्था थी? तो राजा राम मोहन राय की। यानी यहां पर डी ऑप्शन बिल्कुल स्पष्ट है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य का है? सबसे ज्यादा क्षेत्रफल पर, सबसे ज्यादा भारत में फैले हुए क्षेत्र पर किस राज्य का अधिकार है, किस राज्य के अंतर्गत आता है, बताइए तो क्या होगा आंसर दोस्तों? आंसर सभी साथी बताएं। तो इसका आंसर हो जाएगा, अगर पूछा जाए सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस राज्य का अधिकार है या कौन सा राज्य है जो सर्वाधिक क्षेत्रफल पर है विस्तृत, तो यह आंसर हो गया बी, राजस्थान। राजस्थान का क्षेत्रफल सबसे ज्यादा है भारत में। दूसरे नंबर पर कौन है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। राजस्थान के बाद किसका नंबर आता है क्षेत्रफल में, किसका नंबर आता है? नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? विधानसभा सदस्यों की संख्या सर्वाधिक कब होगी? वह कौन सी कंडीशन होगी जहां जब मैक्सिमम नंबर होगा किसमें, तो भारत के राज्य में विधानसभा के सदस्यों की संख्या, विधानसभा के सदस्यों की संख्या कौन सा स्टेट? तो स्टेट और कोई नहीं बल्कि क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा यूपी। क्या हो जाएगा? यूपी। यूपी में कितनी सीटें विधानसभा में यूपी में कितनी सीटें हैं? तो 403 सीटें हैं, सबसे ज्यादा। नेक्स्ट, अगला सवाल है, वास्को डिगामा किस देश का निवासी था? वास्को डिगामा किस देश का निवासी था दोस्तों, बताएं एक बार तेजी के साथ। क्या होगा आंसर बताइए। और एकदम संख्या देखिए स्थिर हो गई है, संख्या हो गई है स्थिर। लोग क्या हो गए हैं? खामोश। खामोश हो गए। खामोश नहीं होना है, संख्या शानदार होगी तो सेशन लाजवाब होगा। 500 बार मैंने बोला होगा। और एकमात्र आप लोगों की क्लास है कि जहां पर मैंने टार, मैं टारगेट देता हूं तो आप लोग उसको सीरियसली नहीं लेते। टारगेट ज्यादा नहीं कहूंगा, केवल 1500 प्लस लाइव। अब ये संभव है कब? जब आप सभी लोग थोड़ा सपोर्ट करेंगे, सेशन को शेयर करेंगे। अगर आप लोग, है ना, कि सबको पढ़ना चाहिए भाई, सबको पढ़ना चाहिए बातें। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वास्को डी गामा किस देश का निवासी था? तो डी बिल्कुल सही हो जाएगा। डी मतलब पुर्तगाल का एक नाविक था वास्को डी गामा, और कालीकट के बंदरगाह पर उतरा था। कालीकट बंदरगाह पर, कहां पर? कालीकट बंदरगाह पर उतरा था पुर्तगाल का निवासी कालीकट। और इसका स्वागत किसने किया था? हिंदू शासक उस समय वहां के थे जमोरिन। जमोरिन ने इनका स्वागत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल क्या कह रहा है? शब्द सीयूई का संबंध किस खेल से है? हॉकी, फुटबॉल, बिलियर्ड्स या फिर क्रिकेट? मेरी आवाज नहीं आ रही? ऑडियो में कोई प्रॉब्लम है क्या दोस्तों, जरा बताएं तो। ऑडियो में कोई प्रॉब्लम है? आवाज आ रही है सबको? ऑडियो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? चलिए नहीं है तो आगे बढ़िए। क्या सवाल पूछ रहा है? सवाल पूछ रहा है कि सीयूई का संबंध किससे है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा इसका बिल्कुल सही जवाब, बिलियर्ड से। सीयूई बिलियर्ड्स गेम से संबंधित है, बिलियर्ड संबंधित हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल यहां पर देखिए, सीयूई बिलियर्ड्स होता क्या है? बिलियर्ड्स में हम एक स्टिक से जो है बहुत सारे जो है गोले हैं, देखिए इनको मार करके अंदर किया जाता है, गोल किया जाता है, इसी को बिलियर्ड्स बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं? बिलियर्ड्स।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल है, किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए मार्टिन लूथर किंग को भेजा जाना जा, भेजा जाना जाता है? मार्टिन लूथर किंग को, मार्टिन लूथर किंग के बारे में बताया जाए तो किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए मार्टिन लूथर किंग आया? उपनिवेशवाद के विरुद्ध, रंग भेद के विरुद्ध, सुधार के विरुद्ध या फिर श्रमिक के विरुद्ध? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी रंग भेद के विरुद्ध इनका आंदोलन था। किसका? मार्टिन लूथर किंग का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल कह रहा है, यहां पर मार्टिन लूथर किंग को आप देख सकते हैं, जूनियर मार्टिन लूथर किंग, ठीक है। सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे? सत्य शोधक समाज के दोस्तों संस्थापक के बारे में सवाल आ रहा है, तो आप सभी लोग बताएंगे इसका जवाब क्या हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, जबरदस्त आंसर आ रहा है। चाहे बात करें मोहम्मद अजीज की, दीपांक की, ज्योति कुमारी, नंदन, आर्टिस्ट, नीतीश पासवान, ज्योतिबा बाई फुले बता रहे हैं, आत्माराम पांडुरंग, गोपाल हरिदेशमुख, एम जी रानाडे या फिर ज्योतिबा फुले। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो इसका आंसर डी बता रहे हैं। बहुत ही सटीक, बहुत ही जबरदस्त आंसर आप लोगों ने बताया दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो डी आंसर बिल्कुल सही है। ज्योतिबा बाई फुले से संबंधित जो समाज है उसे सत्य शोधक समाज के नाम से जाना जाता है, सत्य शोधक समाज। नेक्स्ट, अगला सवाल है, गांधी जी के सिद्धांतों की बुनियाद क्या है? गांधी जी के सिद्धांतों की बुनियाद, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन में क्या कह रहा है? तो पूंजीवादी। देखिए सी ऑप्शन क्या कह रहा है, क्या गांधीवादी सिद्धांत पूंजीवादी थे, समाजवादी थे या फिर नैतिक थे? तो गांधी जी के आदर्श जो थे वो नैतिक थे। ये बात करते थे अहिंसा की, ये बात करते थे सत्य की, सत्य अहिंसा, और ये सब क्या है? ये सब मूल्य हैं। जीवों की हत्या मत कीजिए, किसी जीव को मत मारिए, ये सब मूल्य है, नैतिक मूल्य। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, गांधी जी के आदर्श नैतिक मूल्यों पर आधारित। नेक्स्ट, अगला सवाल है, ऑपरेशन सेस जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था का उद्देश्य और अवैध व्यापार तक, अवैध व्यापार पर अंकुश लगाना। ऑपरेशन सेस जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था का उद्देश्य अवैध व्यापार पर अंकुश लगाना। किसके अवैध व्यापार पर? कछुए के, विदेशी पक्षी के, लकड़ी के या फिर दांत के?
चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा क्या दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा बिल्कुल सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन क्या कह रहा है? एग्जोट, यहाँ पे देखिए टिम्बर, इमारती लकड़ी संबंधी जो ये हमारा आ, जो है ऑपरेशन सेस, ऑपरेशन सेस इमारती लकड़ी से संबंधित जो है ऑपरेशन था, ठीक है, अभियान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहां पर देख सकते हैं केंद्रीय वित्त मंत्री ने रेड सैंडर्स सहित इमारती लकड़ी के अवैध व्यापार पर अंकुश लगाने के लिए ऑपरेशन सेस चलाया। कौन सा? ऑपरेशन सेस के चौथे चरण की शुरुआत की। उन्होंने नई दिल्ली में प्रवर्तन मामलों में सहयोग पर पहले वैश्विक सम्मेलन के उद्घाटन सत्र के दौरान इससे लॉन्च किया था। नेक्स्ट, हाल ही के एक अध्ययन के अनुसार किस भारतीय राज्य में देश में कैंसर की घटना दर सबसे अधिक पाई गई? कैंसर की जो घटना दर है वो सबसे ज्यादा किस राज्य में देखने को मिली? क्या हो जाएगा? तो बी ऑप्शन हो जाएगा। कहां पर? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही है, मिजोरम में सबसे ज्यादा। कहां? तो मिजोरम में देखने को मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है? ध्यान से पढ़िए। अगला सवाल कह रहा है, अगला सवाल क्या कह रहा है? आईफोन निर्माता विस्ट्रॉन ने किस भारतीय कंपनी को अपनी भारतीय इकाई के रूप में भारतीय इकाई बेचने की मंजूरी दी? आईफोन निर्माता विस्ट्रॉन ने किस भारतीय कंपनी को अपनी भारतीय इकाई बेचने की अनुमति दी? क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों? जल्दी से बताइए, तेजी के साथ आंसर बताइए सभी लोग, क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर बिल्कुल सही बात है। अगर पूछा जाए कि आईफोन की निर्माता कंपनी कौन भारत में, तो बी ऑप्शन टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ इन्होंने एक पैक्ट साइन किया है, टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ मिलकर ये काम कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है यहाँ पर, अच्छा देखिए इंडियन एक्सप्रेस में था, the Tata group to manufacturer iPhone in India for global market announces Rajeev Chandrasekhar. Which company launched India's inaugural satellite based gigabit broadband broadband service? यानी कि किस कंपनी ने भारत की पहली उपग्रह आधारित गीगाबाइट ब्रॉडबैंड सेवा शुरू की? वॉइस कम है, क्लियर नहीं दिख रहा है। अगर क्लियर नहीं दिख रहा है दिख रहा है तो रिजोल्यूशन थोड़ा बढ़ाइए, एचडी को थोड़ा सा बढ़ाइएगा तब तो दिखेगा। कह रहे नहीं दिख रहा क्लियर। और वॉइस किसको नहीं आ रही? आप में से ऐसा है कोई जिसको आवाज नहीं आ रही मेरी?
चलिए क्लियर है, सब ठीक बा? अब सब ठीक बा बोल दिए तो आगे बढ़िए। किस कंपनी ने भारत की पहली उपग्रह आधारित गीगाबाइट गीगाबिट ब्रॉडबैंड सर्विस शुरू की? तो ए, ए यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Reliance Jio Infocomm, Reliance Jio Infocomm. और यहां पर आप लोग देख भी सकते हैं मिंट में ये न्यूज आई थी, तो ये पेपर कटिंग भी आप लोगों के सामने मैंने रख दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की एक अदालत ने आठ पूर्व भारतीय नौसेना कर्मियों को मौत की सजा सुनाई है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी, कतर। कतर के जो अदालत ने आठ भारतीय जो नौसेना वाले थे उनको, पूर्व भारतीय नौसेना, इनको कर्मियों को मौत की सजा सुनाई है कतर ने। ठीक है, नेक्स्ट, उपराष्ट्रपति को पद की अवधि कितने वर्ष की होती है, यानी उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? How many years is the term of office of the vice president? उपराष्ट्रपति के कार्यालय का, चलिए तो पांच वर्ष, छह वर्ष, सात वर्ष बता रहे हैं, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पांच वर्ष। क्या हो जाएगा सही जवाब? पांच वर्ष हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा पांच वर्ष। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? बाबर, नूरजहां, अकबर, बहादुर शाह। बहादुर शाह, नूरजहां, बाबर या फिर अकबर, क्या कहेंगे? तो बी ऑप्शन बहुत ही जबरदस्त तरीके से आप लोगों ने कमेंट किया दोस्तों, और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर डी ऑप्शन है। कौन? तो बहादुर शाह। ए भाई बाबर तो संस्थापक है ना मुगल का, अकबर, हुमायूं, फिर कौन? हुमायूं के समय में ही नूरजहां, अरे हुमायूं के बाद जहांगीर, जहांगीर के समय में ही देखिए नूरजहां का भी शासन था, और लास्ट में बहादुर शाह ना आया, बहादुर शाह जफर, जफर के नाम से भी अपनी कविताएं लिखते थे बहादुर शाह जफर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्या किया? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कौन थे? तो क्रांति में इनको मुगलों, इनको जो है नेता बना दिया गया क्रांति का, दिल्ली में आकर बहादुर शाह जफर, रंगून में इनकी समाधि स्थित है। Next question, where are the Bhutia found, यानी भूटिया कहां पर पाए जाते हैं? अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मणिपुर, मेघालय। भूटिया जनजाति के लोग कहां पाए जाते हैं? एक ट्राइब है दोस्तों ये भूटिया, क्या है? भूटिया एक ट्राइब है। भूटिया के लोग कहां पाए जाएंगे? लेप्चा, भूटिया, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा दोस्तों, पढ़ा ही नहीं पढ़ा? नहीं, एग्जाम डेट अभी नहीं है कोई, अभी कोई एग्जाम डेट नहीं है दोस्तों, तो बस अभी पढ़ते रहिए मस्त होकर, बिल्कुल ज्यादा ज्यादा रिवाइज करते रहिए। क्वेश्चंस को 5 पीएम टू 6 पीएम आकर के अच्छे से देखते रहिए, 5 पीएम टू 6 पीएम क्वेश्चंस को आकर अच्छे से देखते रहिए, निश्चित रूप से सवाल आएंगे तो यहीं से। चलिए आगे बढ़ेंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, बी यानी सिक्किम। भूटिया है, लेप्चा है, ये सभी कहां पाए जाएंगे? तो सिक्किम में पाए जाते हैं, जनजाति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है, सिखों के दसवें गुरु कौन थे? गुरु गोविंद, गुरु हरगोविंद, गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह या फिर गुरु अर्जुन देव? दसवें गुरु सिख के पूछा जा रहा है दोस्तों, सिखों के दसवें गुरु कौन थे? तो दसवें गुरु कौन हो जाएगा? तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन में कौन? तो गुरु गोविंद सिंह है। खालसा पंथ की स्थापना किसने करवाई? तो गुरु गोविंद सिंह ने ही करवाई खालसा पंथ की स्थापना। ठीक है, तो ये सही जवाब क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। यहां पर देख सकते हैं जितने भी दस गुरु हैं उनके बारे में। सबसे पहले तो गुरु नानक हैं, फिर गुरु अंगद हैं, गुरु अमरदास हैं, फिर गुरु रामदास हैं, गुरु अर्जुन देव, गुरु हरगोविंद, गुरु हरराय, गुरु हरकिशन, गुरु तेग बहादुर, फिर दसवें एवं अंतिम गुरु कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह। स्क्रीनशॉट ले लेंगे, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है, स्वतंत्रता से पूर्व कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता है? काला पानी के नाम से जाना जाता है कौन सा क्षेत्र? लक्षद्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दीव या फिर आलिया बेट एवं खादिया बेट। आलिया बेट एवं खादिया बेट कहां पर स्थित दोस्तों? तो आलिया बेट और खादिया बेट ये खंभात की खाड़ी में स्थित है, गल्फ ऑफ खंभात, खंभात खाड़ी। यहीं पर नर्मदा और ताप्ती नदियां आकर गिरती हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है क्या? काला पानी यानी सेलुलर जेल। क्या है? सेलुलर जेल, इसी को काला पानी बोला जाता था। सेलुलर जेल को ही काला पानी बोला जाता था। Next, by whom was the famous poem Geet Govind written? Geet Govind की रचना किसने की? जयचंद ने, जयदेव ने, जय सिन्हा ने या फिर जयंत ने? बताइए। सभी साथी बताएंगे अपना जवाब और सेशन करेंगे शेयर शानदार, जोरदार, जबरदस्त तरीके से, बिल्कुल जबरदस्त तरीके से, बिल्कुल। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन सभी लोग बता रहे हैं, जयचंद बिल्कुल सही जवाब है। जयचंद ने स्थापना की किसकी दोस्तों? तो जयचंद ने स्थापना की गीत गोविंद की। गीत गोविंद की स्थापना किसने? जयदेव ने की थी भाई। जयचंद तो शासक था, जयदेव बी ऑप्शन होगा। जयदेव ने गीत गोविंद की रचना की, किसने की? बी ऑप्शन। चलिए बी आप लोगों ने बताया भी, कई लोगों ने, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहां पर आप लोग देख सकते हैं गीत गोविंद का, यहां पर आप लोग देख सकते हैं ये बुक है गीत गोविंद और इसके रचनाकार कौन? जयदेव। कौन है? जयदेव है। The Garo and Khasi tribes are mainly found in, Garo और खासी जयंतियां, खासी जनजातियां मुख्य रूप से पाए जाते हैं। तो आप लोग जानते हैं गारो खासी जयंतियां जो है वो कहाँ पर पहाड़ी है? तो मेघालय में अगर आप लोग देखेंगे मेघालय स्टेट को, तो पश्चिम से पूर्व की ओर अगर आप बढ़ेंगे तो सबसे पहले गारो पाएंगे, फिर खासी पाएंगे, फिर जयंतिया पाएंगे, जयंतिया पाएंगे, ठीक है ना। और इसी खासी में पूर्वी खासी जो जिला है, पूर्वी खासी जिला, इसी पूर्वी खासी जिले में स्थित है मिजोरम, अरे सॉरी चेरापूंजी और मौसिनराम, चेरापूंजी और मौसिनराम जो जहां पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है, मौसिनराम।
क्लियर? सही है, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? तो अगला सवाल कह रहा है इसका बी ऑप्शन। नेक्स्ट, ये देखिए गारो, खासी, जयंतिया, इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। इतने तमाम डिस्ट्रिक्ट हैं। तो मैंने आपको बताया था कि पूर्वी खासी जिले मतलब यहां पर, यहां पर स्थित है कौन? तो चेरापूंजी और मासिनराम। किस देश में गंगा नदी ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है? ब्रह्मपुत्र नदी से आप लोग जानते हैं कि जब बांग्लादेश में बहते हुए, बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है, ब्रह्मपुत्र को जमुना के नाम से जाना जाता है। तो पद्मा और जमुना का संगम किस देश में? तो बांग्लादेश में। कहां पर? तो बांग्लादेश में होता है। बांग्लादेश में पद्मा के नाम से गंगा को जाना जाता है। नेक्स्ट, अगला क्या हो जाएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा सदस्य यानी सांसद बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? अगर आपको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनना है, सांसद बनना है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनना है, और पार्लियामेंट में भी लोकसभा है, राज्यसभा है, यानी मेंबर ऑफ लोकसभा या राज्यसभा अगर बनना है, सवाल है दोस्तों को लोकसभा का सदस्य आपको बनना है, मेंबर बनना है, तो मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए आपकी? तो मिनिमम एज होनी चाहिए कितना? 25 इयर्स। कितना? 25 वर्ष। बिल्कुल सही जवाब है। A will be the right answer, A will be the right answer. Next question, when was the national anthem adopted in its Hindi version? राष्ट्रगान को उसके हिंदी संस्करण में कब अपनाया गया? हिंदी संस्करण में कब अपनाया गया राष्ट्रगान को? यह सवाल पूछ रहा है आपसे। तो क्या कहेंगे आप लोग, क्या हो जाएगा आंसर? राजधानी, अच्छा राज्यसभा 30, अच्छा अच्छा अनु जी बता रहे हैं इसी का, कोमल, अंकित, मनोहर, प्रियांशु, ब्रजभूषण तिवारी जी क्या बता रहे हैं? तो 25 बता रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है, 25 हो जाएगा। राष्ट्रगान को उसके हिंदी संस्करण में कब अपनाया गया? तो हिंदी संस्करण में कब अपनाया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक, यानी 24 जनवरी 1950 को हिंदी वाले संस्करण को अपनाया गया राष्ट्रगान के। नेक्स्ट, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? बताएं, आसान सवाल है, मैं चाहता हूं सभी साथी ताबड़तोड़ तरीके से कमेंट करके बताएंगे इसका आंसर। भारत का लौह पुरुष कौन? Who is known as the iron man of India? Iron man क्या होगा? सी ऑप्शन होगा, बी। अच्छा, तो अगर हम लौह पुरुष की बात करते हैं तो सरदार वल्लभ भाई पटेल बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या आंसर है? तो तीसरा, यानी वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष की संज्ञा किसने दी? तो बारदोली की महिलाओं ने दिया, बारदोली की महिलाओं ने दिया बारदोली सत्याग्रह के दौरान। ठीक है, नेक्स्ट, अगला सवाल, स्वतंत्र भारत के प्रथम स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम स्वास्थ्य मंत्री के बारे में सवाल पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब? ए बी सी डी चार ऑप्शन, मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद ऑप्शन में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, विजय लक्ष्मी पंडित हैं या राजकुमारी अमृत कौर।
हेल्थ मिनिस्टर के बारे में पूछा जा रहा है तो हेल्थ मिनिस्टर कौन हो जाएगा? तो चौथा यानी राजकुमार अमृत कौर, इसका सही जवाब है। राजकुमार अमृत कौर जो है वो क्या थी? तो देश की स्वतंत्र भारत की प्रथम स्वास्थ्य मंत्री थी। Next question, who wrote Akbarnama? Akbarnama ने अकबर अकबरनामा जो पुस्तक है उसके रचनाकार या रचयिता कौन है? किसने अकबरनामा की रचना की? अब्दुल रहीम खान खाना, फैजी, अब्दुल कादिर बद या फिर अबुल फैजल? डी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही जवाब। क्या अबुल फैजल ने अकबरनामा की रचना की? अकबरनामा की रचना किसने किया? अबुल फैजल ने दोस्तों किया अकबरनामा की रचना, अबुल फजल। नेक्स्ट, अगला सवाल कह रहा है भारतीय संविधान कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिक मौलिक कर्तव्यों के बारे में बातचीत करता है? यानी कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पूछ रहा है कि मौलिक कर्तव्यों के विषय में बातचीत करता है? क्लियर? आपके यहाँ पर देखिए कई आर्टिकल हैं, आर्टिकल 32, आर्टिकल 21 ए, आर्टिकल 15 या आर्टिकल 51 ए। तो देखिए अगर इसके बारे में देखा जाए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो मौलिक कर्तव्यों की बात हो रही है दोस्तों, फंडामेंटल ड्यूटीज की बात हो रही है। ये संविधान के भाग किसमें? तो भाग चार का में जोड़े गए और मूल संविधान में नहीं था बल्कि बाद में जोड़ा गया। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए और इसका रिकमेंडेशन किसने किया था, सिफारिश किसने किया था, ये भी सवाल पूछा जाता है। तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति, सरदार स्वर्ण सिंह समिति के रिकमेंडेशन पर ये दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। वर्तमान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो इनकी संख्या हो गई है ग्यारह। कितनी? ग्यारह इनकी वर्तमान में संख्या है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल, अगला सवाल आपके सामने, भारतीय संविधान किस अनुच्छेद में सरकारी रोजगार में नागरिकों के लिए समान अवसरों का प्रावधान है? यानी लोक नियोजन में इक्वलिटी, लोक नियोजन में इक्वलिटी होगी, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा किसी भी आधार पर। तो इस बारे में आपको जानकारी कहां पर मिलती है? अनुच्छेद 22 है, अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 25 या फिर अनुच्छेद 20। क्या कहते हैं आप लोग? अनुच्छेद 16 बिल्कुल सही जवाब है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो बी आंसर बिल्कुल सही है, आर्टिकल 16 हो जाएगा। पांच आधारों की बात की जाए तो धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं। बिरजू महाराज ने किस नृत्य शैली में ख्याति प्राप्त की थी? भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, ओडिसी या फिर कथक? कई बार सवाल पूछा जाता है बिरजू महाराज के बारे में, तो बिरजू महाराज दोस्तों किससे संबंधित हैं? चार नाटक कथक बता रहे हैं। बहुत जबरदस्त भाई, आंसर बहुत तेज आप लोग दे रहे हैं, आंसर शाबाश, बहुत बहुत ही मतलब ये शाबाशी की बात है कि जैसे क्वेश्चन देख रहे हैं तुरंत आंसर, तुरंत आंसर, लेकिन बहुत ही कम लोग एक्टिव हैं, हैं? बहुत ही कम लोग एक्टिव हैं। और जो सोवत है सो खोवत है, जो जागत है सो पावत है। और जागने पर ही आपको नहीं मिलेगा, बल्कि आपको मिलेगा कब? जब आप कड़ी मेहनत करोगे। अभी मैंने स्टार्टिंग बताया ना कि कड़ी मेहनत करने वालों को ही जो कुछ होता है मिलता है।
अगर आप सपना देख रहे हैं कि हाँ भैया हम तो सरकारी नौकरी पा गए हैं, या कि अरे कोई बात नहीं पा जाएँगे, तो फिर पा जाएँगे, है ना। पाने में और पा जाएँगे में बहुत अंतर है। कड़ी मेहनत करना है और बिल्कुल ताबड़तोड़ एकदम कमेंट करना है, ताबड़तोड़ तरीके से कमेंट करना है। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला है सतरिया किस राज्य का लोक नृत्य है? देखिए सत्तरिया के बारे में सवाल पूछ रहा है। सत्तरिया फोक डांस जो है वो किस स्टेट संबंधित है? त्रिपुरा, मणिपुर, असम या फिर अरुणाचल प्रदेश। सही जवाब क्या हो जाएगा? तो सही जवाब हो जाएगा बिल्कुल सी ऑप्शन यानी असम। कल मैंने बताया था सत्तरिया के बारे में और मैंने, मुझे याद है होमवर्क भी दिया था। होमवर्क बहुत ही कम लोगों ने वहां पर आंसर किया था होमवर्क के बारे में। तो होमवर्क अगर आपको दिया जाए तो होमवर्क अगर दिया जाता है तो आपकी भलाई के लिए दिया, दिया जाता है ना, कि उसको आप कमेंट करके बताओ। क्लियर? आज भी होमवर्क मिलेगा, अभी मिलेगा होमवर्क। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है, पढ़िए ध्यान से और आंसर करिए। ध्यान से पढ़ेंगे और आंसर करेंगे। भारतीय संविधान की अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद है, अनुच्छेद 22, अनुच्छेद 12, अनुच्छेद 17 या फिर अनुच्छेद 18। क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 17। बहुत बढ़िया, शाबाश। तो ये यहां पर आप लोग बता रहे हैं, लेकिन मैं बताना चाहूंगा क्या कि ये है होमवर्क आपका दोस्तों, होमवर्क है और इसके बारे में फुल प्रूफ, बिल्कुल फुल प्रूफ बताना है कि इसका ये अनुच्छेद 17 किसमें आता है, किस मौलिक अधिकार के प्रकार में इसके बारे में बातचीत की गई, सारी बातों को आप लोग बताएंगे। और चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग कैसे आपको अगर जुड़ना है विनायक बैच के साथ तो कैसे जुड़ेंगे। गूगल में जाएंगे, गूगल में जा करके अड्डा 24/7 यहाँ पर डालेंगे दोस्तों तो आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। जैसे ही वेबसाइट ओपन हुई इस पर करेंगे क्लिक। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ऑल कोर्सेज, देखिए ऑल कोर्सेज नाम से आ गया ऊपर में, देख रहे हैं ऑल कोर्सेज। अब इस पर क्लिक करिए तो आ जाएगा भैया स्टेट एग्जाम का एक ऑप्शन आ जाएगा। स्टेट एग्जाम का, स्टेट एग्जाम का जब आप ऑप्शन आ जाए इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे Bihar महापैक, Bihar एसटीटी पेपर 2 है। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे पाएंगे BSSC inter level. BSSC inter level में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए विनायक 4.0 बैच है और आ गया है विनायक 5.0 भी। तो विनायक 5.0 23 जनवरी से स्टार्ट होगा और अगर 4 की बात किया जाए तो ऑलरेडी क्लासेस चल रही हैं, रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिल जाती है क्लासेस। करेंगे इस पर क्लिक, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो फीस दिखा रहा है एक हजार रुपये, इतना नहीं देना है। बाय now पर जाइए और यहां पर कूपन कोड ध्यान रखिएगा, कूपन कोड क्या, तो coupon code Y seven two eight, Y सात सौ अट्ठाईस, वाई सात सौ अट्ठाईस लगाना है, जीवन के सारे कष्टों को मिटाना है। वाई सेवन टू एट, अब इसको अप्लाई कर देंगे, अप्लाई कर देंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपकी फीस हो जाएगी केवल नौ सौ उन्नीस रुपए मात्र, छह महीने तक वैलिडिटी। तो जल्दी से इसको ज्वाइन करेंगे और जुड़ेंगे तुरंत रात के 9 बजे मेरे साथ, 9 पीएम पर मेरे साथ क्लास करिए, जीके जीएस की ताबड़तोड़ क्लास, ठीक है ना। अब क्या करेंगे तो इसको करेंगे कंटिन्यू। जब आप कंटिन्यू करेंगे तो your details में अपना नाम भरना होगा, phone number and email ID, ये तीनों चीजें मेंशन करेंगे तो उसके बाद कंटिन्यू करेंगे तो आएगा यूपीआई का ऑप्शन यानी फीस पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। फीस पेमेंट करके जुड़िए विनायक 4.0 के बैच के साथ। और हाँ, अगर किसी को बुक्स वगैरह लेनी है, किताबें वगैरह लेनी है तो किताबें लेने के लिए क्या होगा दोस्तों? तो किताबें लेने के लिए कूपन कोड है वाई सात सौ अट्ठाईस यस, वाई सात सौ अट्ठाईस यस। अब आज आपकी क्लास यहीं तक करते हैं क्योंकि समय हो चुका है और आज थोड़ा सा क्लास विलंब भी हुआ था कि क्लास लगी नहीं थी, उसको बाद में मैंने देखा लगवाया, तो आप लोग बिल्कुल घबराएंगे नहीं। क्लास डेली होगी, इसी टाइम पर होगी और आप लोगों के लिए जीके जीएस में कुछ खास भी हम लोग करने वाले हैं और इसके बारे में आ, मैं भी हूँ यहाँ पर, दीपांक सर भी हैं, दीपांक सर भी बताएंगे कि कुछ खास करने वाले हैं। हालांकि अभी हम उसको रिवील तो नहीं करेंगे, रिवील नहीं करेंगे, लेकिन हाँ जल्द ही कुछ खास होगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो इसी के बाद तुरंत दीपांक सर की क्लास होगी, आप सभी लोग बने रहेंगे। Thank you so much and जय हिंद, जय भारत दोस्तों।